नवस्कार सच्रिकाल जै जोहार आप देख रहे हैं जी अन भारत जन जन तक घागरा थाना में मारपिट मामले में गीता देवी ने की सिकायत दर्जुई प्रात्मिकी घागरा थाना चेतर के बराडी ग्राम निवासी लाल मुनी देवी ने घागरा थाना में लिकित आवेदन देकर अपने पती, गर्वती, बेटी वखुद पर गाउं के ही अवदेश यादो वभीम यादो पर मारपिट वजान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाई है इस समन में लाल मुनी देवी ने बताया की बीते रविवार की साम लाल मुनी का देवर बली सिंग जो बहुत कम सुनता है वह अपने साइकल में धान बांद कर आ रहा था इसी दौरान ट्रैक्टर लेकर धीम यादो वह अबदेश यादो पीछे से आ रहा था इस दोरान होर्न बजाने पर बली को सुनाई नहीं दिया और वह अपना साइकल साइड करने में थोड़ी देर कर दी जिस पर दोनों युवक ट्रैक्टर से उतर कर अंधा धूत मार पिट करने लगे इस दोरान गर्वती गीता देवी पहुँच बीच बचाव करने लगी जिस पर गीता को भी दोनों युवकों ने बाल पकड़ कर घसिट घसिट कर मारने लगे गर्वती महिला के पेट पर भी लात मारा साथ ही उसके साथ छेड़ छाड़ भी किया जिसके बाद सभी घर चले गए घर जाने के लगबग आदा घंटा के बाद दोनों युवक फिर घर आए और घर में लालमुनी वफपती सूठा सिंग को मार पिट किया जिसके बाद सभी घर चले गए घर जाने के लगबग आदा घंटा के बाद दोनों युवक फिर घर आए और घर में लालमुनी वफपती सूठा सिंग के साथ मार पिट किया इस दोरान सूठा का सर फट गया जिसके बाद सभी जान बचा कर थाना आने के लिए घर से निकले जिसके बाद दोनों युवक पुना तलवार वो बलुआ लेकर जान से मारने के लिए लालमुनी के घर गए तब तक सभी थाना आने के लिए घर से निकल चुके थे जिसके बाद जान से मारने की धमकी देकर दोनों युवक वहां से चले गए तीनों घायल लगबग 9 बजे राद घागरा थाना पहुंच घटना की जानकारी दी जिसके बाद थाना प्रभारी सुरज रजक ने तीनों घायलों को समुदायिक स्वासिकेंद्र में इلाज कराया इस समंद में थानेदार सुरज रजक ने बताया कि तीनों का फ्रातमेक उच्चार कराय गया है प्रात्मी की दर्ज भी कर ली गई है दोनों आरोपियों की धर पकड के लिए छापे मारी की जा रही है जल्द दोनों को गिरफतार कर लिया जाएगा लगे मोर hai hai घृड़ा लाट खोड़ाने के लिए ऑढ path jeemac मारो पागल है किसे प्रीka में के लिए पिछा जब्हाने ककर के लिए उसका ऐगल हमको घर जोर दिया घर आये फौराणु हो जोताया ऐग अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले